हम प्रार्थना करते हैं कि सभी इंजड लोग श्रीग्र स्वस्त हो इस कठीन समय में पूरा विश्व समुदाय मौरक्व के साथ है और हम उन्हें हर संभव सहायता पहुचाने के लिए तयार हैं यूर हैनेसेज एक्सलेंसीज जी ट्वेंटी के प्रसेडेंट के तौर पर भारत आप सभी का हार दिख स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाशा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातिसु हेवं अर्थात मानवता का कल्यान और सुक सदेव सुनिश्चित किया जाए दाहजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस जीट पेंटी समीट का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही हैं और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है friends COVID-19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है जब हम COVID को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के President के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस Global Trust Devisit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले जो हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं और इसलिए सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पथ प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थेववस्ता में उठल पुथल हो नौर्थ और साउत का डिवाईड हो इस्ट और वेस्ट की दूरी हो फूर्ड फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो टर्रिजम और साइबर स्कुरिटी हो हेल्थ, एनर्जी और वाटर सिक्यूरिटी हो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनावतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स, भारत की जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपर्स जी ट्वेंटी बन गया, करणों भारतिये इस से जुड़े, देश के साथ से ज़्यादा शहरों में, दोसों से ज़्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था, कि अफ्रिकन यूनियन को जी ट्वेंटी की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वाद है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाईश सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ अध्री करता है अध्यूश्यूश्य थरूप्र प्रस्ताव कि इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्रा आग्र करूंगा कि वे अब हमें समय दें और इस सभागरू से बाहर जाने का कश्ठ करें